K-Electric, एक इदारा, एक मनोपली या फिर एक माफिया आज बात करेंगे K-Electric के बारे में मैं हूँ महमद आमिर जमील, आप देख रहे हैं Red Watch K-Electric वो इदारा है जिसके जिम्हेदारी है कराची के तमाम इलाकों में बिजली पहुँचाना लेकिन क्या ये इदारा बिजली देता है, मुझ समय तमाम लोग का ये ही जवाब होगा कि ये सिर्फ बिल बेशते हैं, बिजली नहीं बेशते है K-Electric ने हुकूमत पाकिस्तान के इदारे नैपरा से मुहाइदा किया था 2005 के अंदर इस मुहाइदे के तहरे 2023 तक करे इलेक्टिक कराची के तमाम इलाकों में बिजली सप्लाइ करेगा लेकिन हम सब को ये ही शिकायत है, ये इदारा अपना काम सही ढंग से नहीं करता और बहुत सी जगा पे हम सब को इसके साथ इशूस आते रहते हैं इस इदारे के बारे में कुछ लोग का ये भी खयाल है कि ये वो पाकिस्तान का वाहिद इदारा है जो के हुकूमत के बाकी इदारों से भी बत्तर चल रहा है 2005 से लेकर आज तक इस इदारे ने लाइन लॉसिस तक को कवर नहीं किया इस इदारे का इंफरेस्ट्रक्चिर बाकी सरकारी इदारों के इंफरेस्ट्रक्चिर से भी बुरा है बाकी मुल्क के अंदर लाइट होती है लेकिन के इलेक्ट्रिक की वज़े से कराची में लाइट नहीं होती है ये हालत है इस वकट के इलेक्ट्रिक और कराची वालों की Recently के इलेक्ट्रिक की मुकमल अजारादारी यानि के इलेक्ट्रिक एक अकेली मुनापली के जरिये पूरे कराची को जो बिचली सप्लाय करता है इस निजाम को तब्दील करने के लिए पबलिक हेरिंग भी रखी गई उस पबलिक हेरिंग के अंदर सरजानी से लेकर डिफेंस तक के हर तबके के शहर के लोग मौशूद थे और वह तमाम लोग फट पड़े इस हेरिंग के दोनान अवाम, सियासतदान, सिविल सुसाइटी जो भी शक्स था उस शक्स ने इसकी इजारदारी पर यही सवाल किया कि इस इदारे ने कुछ नहीं किया लेकिन K-Electric की इजारादारी खतम करने से मुतालिक एक सवाल पर K-Electric के CEO ने एक अलग बात की, वो भी सुन लेते हैं और ये भी जहन में रखें के जब कंपनी को 2005 में बेचा गया था, तो 2023 तक की एग्रिमेंट की तहट एक्स्लूसिविटी दी गई थी, जिसकी बेसिस पे इन्वेस्ट्मेंट्स हुई हैं अब आते हैं K-Electric के असल पे, K-Electric का मसला क्या है? K-Electric कराची के धाई कडोर लोगों को बिजली सप्लाई करता है, इसके पास 27 लाख कस्नमर हैं, लेकिन इसके बावजूद कुछ इलाकों में 4 गंटे, 8 गंटे, जबके 10-10 गंटे की लोड शेडिंग भी होती है, कुछ इ 8 से 40 वीशत तक लाइन डॉसिज भी हैं, ये इस इदारे का बस की बात नहीं है, ये एक मुश्किल काम है किसी भी एक इदारे के लिए कि वो धाई करोड के शेहर को बिजली सप्लाई करें, K-Electric बिजली बनाता भी है, रेटेल भी करता है, सप्लाई भी करता है, इसके कागल हैं, जो बिजली के लंबे-लंबे बिल भरें, और कई घंटों की लोड शेडिंग मी बरदाश करें, अब इसका हल क्या है, इसका हल ये है, कि अगर हम 27 लाग कस्टमर्स की जगा पे K-Electric की इजारदारी को खतम करके, छोटी-छोटी कमपनी में बांट दें, जब हम इ लमी की वएसे तारे तूट गई, बारिश की वएसे तारे तूट गई, ये नालाइक है, ये ना आहल है, और अपने काम नहीं कर सकते हैं, एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ 4 मिलीमीटर की बारिश के अंदर, तकरीबन 5 लोग अपनी जान से हार दो बैठने हैं, के इलेक् कराची से कौन इसलामबाद जाता है इस एरिंग के लिए, लेकिन इस इदारे की इजारादारी को खतम करने की जरूरत है, 2023 में इसका कांट्रेक्ट खतम होगा, तो अगर हम आज से काम स्कार्ट करेंगे, तो 2023 तक हम एक अच्छे निजाम में दाखिल हो सकेंगे, और 2023 में ह हम दुवारा इन बातों पर नहीं रो रहे होंगे कि के एलेक्ट्रिक और हुकूमत पाकिस्तान कराची के लिए कुछ नहीं कर रही है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजेका, कॉमेंट कर दीजेका, शेर कर दीजेका, मख़ीत ऐसी वीडियो देखने के लिए ह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें